अस्सलाम वालेकुम, welcome to cooking with Surab. अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आज मैं आपके लिए एक छोटी सी और जल्दी बनने वाली रेसिपी आपकी खिदमत में लेकर पेश हुई हूँ। तो आइए इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। चाट के लिए मैंने लिया है चाट मसाला वन टेबल स्पून, टू टेबल स्पून मैंने चीनी ली है, थोड़ी सी किशमिश ली है, वन टेबल स्पून किशमिश, तीन अदद मैंने केले लिए हैं, तीन अदद मैंने अमरूद लिए हैं, दो अदद नाशपाती है, तीन अदद सेब है और पाँच अदद खजूरें ली हैं। इन चीज़ों की मैं आपको चाट बनानी बता रही हूँ। बहुत आसान सी रेसिपी है और बहुत जल्दी बनने वाली है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। ये अमरूद है, इनको मैंने धोकर अच्छी तरह से साफ़ कर लिया था और इसको मैंने छोटे छोटे पीसों में काट लिया है। ये नाशपाती है, केले डाल रही हूँ इसके अंदर। सब चीज़ें आपने इसके अंदर डाल देनी है। ये सेब है, सेब को आपने सबसे एंड पे काटना है क्योंकि सेब जो होता है वो काला हो जाता है, तो इसलिए हम सबसे एंड पे सेब डालेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी खजूरें। खजूरों को भी मैंने बारीक सा लंबा सा काट लिया है। और बाद में सबसे एंड पे ये जो मैंने मसाले लिए हैं, चीनी और किशमिश है, चाट मसाला है, ये सारा इसके अंदर डाल दूँगी। और इसके अंदर कोई इतने मसाले वगैरह नहीं डलते, सिर्फ चाट मसाला होता है। और बाकी आपने अगर ड्राई फ्रूट और कोई आपने ड्राई फ्रूट डालना है तो आप डाल सकती हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चाट तैयार हो चुकी है। अब मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। बहुत मज़े की और बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी है। तो आइए मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। सब चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अगर आप इसको मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए अगर फ्रिज में आप इसको रख देंगी तो जो चीनी है वो पानी थोड़ा सा छोड़ देगी, उससे आपको और ठंडी भी हो जाएगी फ्रिज में रखने से, और आपको ये बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट मिलेगा। तो आइए मैं अब इसको प्लेट में निकालती हूँ। चाट को मैंने निकाल दिया है प्लेट में। इस तरीके से आप भी घर में चाट बनाएं, मेरी वीडियो को देखा करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया करें और बेल आइकॉन का बटन दबा दिया करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और मुझे अपनी ढेर सारी दुआओं में याद रखा करें। ओके, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।